हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Telegram 2.6.1 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Telegram और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं Telegram का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म के लिए डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। यदि आप एंड्रॉइड के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, यदि आप आईपैड के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, यदि आप विंडो मैक लिनक्स के लिए करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको विंडो के बारे में ही बता रहा हूँ, इसीलिए आपको क्या करना है, विंडो का ई डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके इस लिंक को कॉपी कीजिएगा, अपने ब्राउजर की यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिख जाएगा गेट Telegram फॉर विंडो। तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट ई डाउनलोड करने के लिए यहाँ से आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको पोर्टेबल वर्जन ई डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए मैं डायरेक्ट ई डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ, डायरेक्ट ई डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिख जाएगा 2.6.1। तो अब आपको क्या करना है, आप जहाँ भी EXE को सेव करना चाहते हैं फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आप यहाँ पे भी देखेंगे तो यहाँ पे फाइल नेम आपको दिख जाएगा 2.6.1। आज के डेट में ये लेटेस्ट वर्जन है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में इंस्टॉल करना चाहिए। इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आप लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा।
अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे बस आपको कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करते हैं ऑटोमेटिक इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब या तो आप इसको टिक मार्क रहने भी दे सकते हैं या नहीं तो आप इसको हटा भी सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, फिनिश के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब आप देखेंगे तो यहाँ पे डेस्कटॉप पे आपको शॉर्टकट आइकन दिख जाएगा। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किए हैं प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, सॉफ्टवेयर को ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप डेस्कटॉप पे जो शॉर्टकट आइकन है या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आप सर्च बार में जाके सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। चलिए मैं अपने केस में डेस्कटॉप पे जो शॉर्टकट आइकन है इसके ऊपर डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो गया। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। अब आप इसका यूज कर सकते हैं। यूज करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद ये ओटीपी मांगेगा या नहीं तो पासवर्ड मांगेगा, वो डाल के आप लॉगिन कर लीजिएगा, आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। या नहीं तो आप मोबाइल में पहले से ही लॉगिन करके रखे हैं तो डायरेक्ट आप क्यूआर कोड से भी इसको लॉगिन कर सकते हैं। क्यूआर कोड से लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे मोबाइल से स्कैन कर लीजिएगा तो डायरेक्ट यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। यदि आप इसके अंदर कोई सेटिंग करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से भी लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। यदि आपको ऑटो अपडेट ऑन करना है तो यहाँ से रहने दीजिएगा, ऑफ करना है तो आप यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे आप वर्जन चेक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा 2.6.1। अब यदि आप इसका इंटरफेस चेंज करना है तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ से आप इंटरफेस भी चेंज कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी सेटिंग रखना चाहते हैं वो सेटिंग रख लीजिएगा। अब आप इसको यूज कर लीजिएगा। यही आज का हमारा टॉपिक था और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.